सौ के साथ भी इन्होंने सम्मान, यानी लाशों के साथ भी सम्मान के साथ व्यवहार नहीं किया। ये भाजपा की बहुत बड़ी, भाजपा सरकार की बहुत बड़ी नाकामी है। बाबा और प्रशासन की ये मिलीभगत है। ये एक सरकारी हत्याकांड है, इसे हादसा नहीं कर सकते। प्रशासन जिम्मेदार है, डीएम जिम्मेदार है, सीएमओ जिम्मेदार है, एसपी जिम्मेदार है।
4PM News Network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं क्षितिजकांत। uttar pradesh में उपचुनाव की तैयारियां जब से शुरू हुई है, एक ज़बरदस्त माहौल देखने को मिल रहा है। बीते दिन आपने देखा Akhilesh Yadav सपा सुप्रीमो ने उपचुनाव को लेकर के एक बड़ी बैठक की। उसके बाद आप देख रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की बात की जाए या उनके घटक दलों की, लगातार सुखपुकाहट जारी है कि उपचुनाव में क्या होगा। बीते समय आपने देखा इंडिया गठबंधन का लोकसभा चुनाव में ज़बरदस्त प्रदर्शन रहा है। उपचुनाव में 10 सीटों पर चुनाव लड़ा जाना है और सपा सुप्रीमो Akhilesh Yadav की इस बिगुल के बाद एक ज़बरदस्त माहौल है। हमारे साथ इस समय समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता मोहम्मद आजम खान साहब बैठे हुए हैं। हम बात करेंगे उपचुनाव को लेकर के। बिगुल तो Akhilesh Yadav ने बजा दिया है, कैसे देख रहे हैं अभी?
जी, समाजवादी पार्टी इसको बहुत ही सीरियसली ले रही है। इसमें कोई कोताही हम नहीं बरतना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि जो लोकसभा परिणाम हमारे पक्ष में रहें, उससे भी बेहतर परिणाम हम विधानसभा के उपचुनाव में दे सकें और 10 के दसों सीटों पे भाजपा को हराया जा सके।
काफ़ी जोश दिखता है समाजवादी पार्टी समर्थकों में जब से ये रिजल्ट आए इंडिया गठबंधन की। और ग्राउंड स्तर की बात की जाए तो Akhilesh Yadav ने काफ़ी तैयारी मजबूत कर रखी है।
बिल्कुल, हम लोग बूथ लेवल से लेके विधानसभा अध्यक्ष और जिला अध्यक्षों की मीटिंग इसीलिए कल करी है ताकि किसी भी तरह का कहीं भी कोई गुंजाइश न छोड़ी जाए। यकीनन जो हमारा पीडीए का फार्मूला है, जो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष ने पीडीए का आह्वान किया है, वो पीडीए हमारे साथ है। दलित, पिछड़ा और अल्पसंख्यक ये पूरी तरह से हमारे साथ हैं और इनके साथ रहने से ये लड़ाई जीतने में हमें कामयाबी मिली है। और जो संविधान और आरक्षण पे जो भाजपा ने खतरा किया था, उस खतरे को भांपते हुए दलित और ओबीसी ये मान रहा है कि हमारी लड़ाई सिर्फ और सिर्फ समाजवादी पार्टी और इंडिया अलायंस ही लड़ सकता है। भाजपा ने हमें हर मौके पे धोखा दिया है, चाहे वो डायरेक्ट आईएएस की नियुक्ति हो, भाजपा ने उसमें आरक्षण का पालन नहीं किया है। वीसी की नियुक्तियों में भाजपा ने आरक्षण का पालन नहीं किया है। ग्रुप सी डी की नियुक्तियां प्राइवेट कंपनियों को दे दिया है, वहां भी आरक्षण का पालन नहीं किया है। दलितों और पिछड़ों के आरक्षण में पूरी तरह से सेंधमारी भाजपा ने की है, इसलिए दलित और ओबीसी हमारे साथ खड़ा है। और माइनॉरिटी, चूँकि आप जानते हैं भाजपा की मानसिकता माइनॉरिटी विरोधी है, इसलिए माइनॉरिटी भी समाजवादी और इंडिया अलायंस के साथ पूरी तरह से खड़ा है।
पीडीए के फॉर्मूले में अभी लोकसभा चुनाव लड़ा गया, लाल किताब जो कि संविधान किताब थी, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, उसने काफ़ी फर्क डाला। कुछ इस बार कुछ चेंजमेंट देखेंगे इस उपचुनाव में, क्योंकि ये दिशा और दशा 2027 में होने वाले विधानसभा चुनाव की भी तय करेगा।
देखिए, हमारे मूल मुद्दे वही हैं, महंगाई है, किसानों की समस्याएं हैं और बेरोजगारी है, पेपर लीक है और संविधान और आरक्षण, ये हमारे मूल मुद्दे हैं। इन्हीं मुद्दों पे हम जनता के बीच लोकसभा चुनाव में गए थे और इन्हीं मुद्दों पे हम विधानसभा के उपचुनाव में भी रहेंगे, क्योंकि भाजपा ने किसी भी मुद्दे का हल नहीं ढूंढा है। आप जानते हैं सिपाही भर्ती की परीक्षा अभी दोबारा नहीं हो सकी है, नीट की परीक्षा अभी भी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। किसानों को इन्होंने न एमएसपी दी, न कर्ज माफ़ी दी, यानी बेरोजगार उसी तरह से घूम रहा है, किसान उसी तरह से घूम रहा है और जो दलित और पिछड़ा का आरक्षण इन्होंने मारा उस पर भी इन्होंने कोई सुधार नहीं किया है। तो हमारे मुद्दे वही हैं, वही बुनियादी मुद्दे हैं जिन पे हमने लोकसभा में चुनाव लड़ा था और इस विधानसभा के उपचुनाव में भी हम उन्हीं बुनियादी मुद्दों पे हैं।
इससे थोड़ा सा अगर हट के बात करें, बीते 24 घंटों की, तो Akhilesh Yadav हाथरस कांड पे जो इतनी बड़ी जो घटना घटित हो गई, uttar pradesh के प्रशासन की अगर बात की जाए या शासन की बात की जाए, सब पे सवाल खड़े कर रहे हैं। वहाँ पे घटना पे बाबा की बाइट तो आ गई, उन्होंने अपनी बात तो रख दी, लेकिन अभी भी तमाम ऐसे पीड़ित परिवार हैं जिनकी सुनवाई उस मजबूती से नहीं हुई जो होनी चाहिए। विपक्ष लगातार सवाल खड़े कर रहा।
देखिए, बाबा की जो बाइट है, बाबा कह रहे हैं आप प्रशासन पे भरोसा रखिए और प्रशासन कह रहा है कि आप हम पे भरोसा रखिए, तो कहीं ना कहीं बाबा और प्रशासन की ये मिलीभगत है। ये एक सरकारी हत्याकांड है, इसे हादसा नहीं कह सकते हैं, ये सरकारी हत्याकांड है और सरकार का पूरी तरह से फेल्योर है, चाहे वो मेडिकल इमरजेंसी की बात हो, चाहे फायर इमरजेंसी की बात हो, चाहे क्राउड मैनेजमेंट की बात हो, किसी भी मुद्दे पर सरकार पास नहीं हुई। जो पास का सामुदायिक केंद्र था वहाँ सिर्फ एक डॉक्टर था, कोई ऑक्सीजन नहीं, कोई एम्बुलेंस नहीं, कोई दवा नहीं, कोई नर्स नहीं, और शवों के साथ भी अमानवीय व्यवहार किया गया। चार लोग ऐसे हाथ में पकड़ के लेके जा रहे थे, सौ सौ के साथ भी इन्होंने सम्मान, यानी लाशों के साथ भी सम्मान के साथ व्यवहार नहीं किया। ये भाजपा की बहुत बड़ी, भाजपा सरकार की बहुत बड़ी नाकामी है और बाबा और भाजपा की मिली भगत है।
क्या मानते हैं कि बाबा ही बाबा को बचा रहे हैं?
बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं। अगर बाबा बचा नहीं रहे हैं तो उनका बुलडोज़र है कहाँ, उनकी कानून व्यवस्था है कहाँ? आखिर कोई तो जिम्मेदार है घटना का, या तो आयोजक जिम्मेदार है या तो प्रशासन जिम्मेदार है, डीएम जिम्मेदार है, सीएमओ जिम्मेदार है, एसपी जिम्मेदार है। क्या कोई निलंबन हुआ, कोई बर्खास्तगी हुई? कहीं कुछ नहीं हुआ, कोई बड़ी गिरफ्तारी हुई? सिर्फ छोटी मछलियों को पकड़ के मुद्दे को कहीं ना कहीं भटकाने की और ठंडे बस्ते में डालने की कोशिश हो रही है।
बात की जाए स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर भी तमाम सवाल खड़े किए गए और उस दौरान जिस समय इतनी बड़ी घटना हुई, Akhilesh Yadav सपा सुप्रीमो की एक तस्वीर वायरल की जाती है 3 जनवरी 2023 की, जिसमें वो उसी बाबा के साथ बैठे होते जो इस घटना में पूरा आरोपी बताया जाता है।
जी, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष की तस्वीर जारी करने से क्या हल होने वाला है? जो बाबा है, घटना का जिम्मेदार बाबा और आयोजक हैं। अगर हम किसी कोई हम कहीं हम चीफ गेस्ट के रूप में चले जाते हैं तो इसका ये मतलब नहीं होता कि हमारे उससे अंतरंग संबंध है या वो हमारा आदमी है। कोई भी हम लोग पॉलिटिकल लोग हैं, कोई भी हमें बुलाता है हम चले जाते हैं और जाना इस बात का सबूत नहीं है कि घटना से कोई ताल्लुक है। घटना के लिए जो जिम्मेदार हैं, आयोजक जिम्मेदार है, बाबा जिम्मेदार है और uttar pradesh का शासन प्रशासन जिम्मेदार है।
अभी तक के वो कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई। विपक्ष क्या चाहता है, आप लोग क्या चाहते हैं?
हम लोग यही तो कह रहे हैं कि छोटी मछलियों को फंसा के बड़े लोगों को बचाया जा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो बड़े लोग जिम्मेदार हैं आप उन पे कार्रवाई करो, ना कि जो बेगुनाह लोग हैं उन पे कार्रवाई करो।
एक आखिरी सवाल लूंगा जिस पर पूरे इस समय uttar pradesh की बात की जाए, देश भर की बात की जाए, निगाहें टिकी होंगी। गठबंधन इंडिया का मजबूत है, लेकिन उससे पहले भी लोकसभा चुनाव से पहले देखा गया इंडिया गठबंधन के तहत चुनाव नहीं लड़े गए। उपचुनाव एक लड़ा गया था घोसी का, जिसमें सुधाकर सिंह विजयी भी हुए थे। लेकिन बाहर की अगर बात की जाए, उत्तराखंड की, चाहे बात करूँ राजस्थान की, यहाँ पर गठबंधन के साथ चुनाव नहीं हुए। क्या उपचुनाव गठबंधन के साथ होगा? अगर इंडिया गठबंधन अगर साथ में करती तो कांग्रेस को कितनी सीटों की बात होगी, कितने परसेंट?
देखिए, लोकसभा चुनाव से पहले गठबंधन की दशा और दिशा दूसरी थी, लेकिन लोकसभा चुनाव ने ये मैसेज दे दिया है कि इंडिया गठबंधन को भारत की जनता पसंद कर रही है। जब जिस चीज़ को जनता पसंद कर रही है उस चीज़ को हमारा दल या कांग्रेस या कोई भी इंडिया गठबंधन का जो अलायंस है वो पसंद करेगा। इसलिए आप ये मान के चलिए कि जो उपचुनाव होने जा रहा है उसमें गठबंधन रहेगा। सीटों का बंटवारा ये राष्ट्रीय नेतृत्व तय करते हैं, वो समय आने पे ये तय कर लेंगे कि कौन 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 किस सीट पे चुनाव लड़ेगा।
Akhilesh Yadav की पार्टी समाजवादी पार्टी जो है वो भारत की इस समय तीसरी सबसे बड़ी पार्टी है और जो भी निर्णय लिया जाता है इस समय वो यूपी माना जा रहा है, सबसे मजबूत निर्णय होगा। कुछ तो परसेंटेज डिसाइड किया होगा किसी फॉर्मूले के तहत किस सीट का बंटवारा होगा, या अभी कुछ भी डिसाइड नहीं है?
देखिए, अभी चुनाव की चूँकि घोषणा हुई नहीं है तो इसलिए इस पे चर्चा नहीं हुई है। हाँ, इतना मैसेज हम लोगों के पास है कि चुनाव हम लोग चुनाव मिल के लड़ेंगे, इंडिया गठबंधन अपना अलायंस रहेगा और चुनाव मिल के लड़ेंगे। जो परिस्थितियां बनेंगी, जो ज़रूरत होगी कांग्रेस को वो सीटें दी जाएंगी।
बिल्कुल, तो आपने सपा प्रवक्ता आजम खान को सुना। उपचुनाव काफ़ी नज़दीक है, तैयारियां ज़बरदस्त है। सपा सुप्रीमो Akhilesh Yadav ने एक बिगुल बजाया, एक बड़ी बैठक की है जिसमें तैयारियां लगभग शुरू हो चुकी हैं।
प्रवक्ता ने खुद बताया कि आगे आने वाले समय में वो फॉर्मूला भी तय हो जाएगा जिसमें इंडिया गठबंधन सीट का बंटवारा करेगी। लोकसभा चुनाव से पहले उस समय की जो कंडीशन थी वो कंडीशन कुछ और थी और लोकसभा चुनाव बीत जाने के बाद जो कंडीशन है वो कुछ और है। तो इंडिया गठबंधन उपचुनाव लड़ने जा रहा है। अब देखने वाली बात होगी कि कांग्रेस को कितनी सीटें मिलती हैं। और दूसरी तरफ हाथरस कांड पे भी खुल करके बोला है कि इसमें निष्पक्ष कार्रवाई होनी चाहिए। बाबा को बचाने का काम आखिरकार क्यों हो रहा है, बड़ा प्रश्न चिन्ह है। पूरा देश पूछ रहा है और पूरे देश भर की निगाह आने वाले उपचुनाव पर भी टिकी हुई है, क्योंकि 2027 में होने वाला विधानसभा चुनाव कहीं ना कहीं उस पर इम्पैक्ट ये उपचुनाव जरूर डालेगा। जुड़े रहिएगा 4PM News Network के साथ ग्राउंड रिपोर्ट के लिए और ज़मीन से जुड़े हुए नेताओं के लिए हमारे चैनलों को सब्सक्राइब कर दें और जुड़े रहें हमारे साथ। मैं हूं क्षितिजकांत, कैमरा पर्सन शुभम के साथ। धन्यवाद।